वेल्कम टू माई चैनल फ्रेंड्स आज हमारे सामने हैं 2017 मोडल सप्लेंडर बाइक जिसका की चार्जर टोटली खराब हो चुका है जो की बैटरी चार्ज अब नहीं कर पा रहा है तो आज इस बाइक के अंदर वो चार्जर कैसे चेंज किया जाता है आई देखते हैं यह सामने की तरफ मिंडा कंपनी का नेया चार्जर है जो की पॉस्ट करता है 280 रुपीर्स यह मैंने मार्केट से लिए और अब भी खोल के देखते हैं अंदर से कैसा निकलता है कुछ इस किलिए tools हमें चाइगे एक 10 mm का driver यह 12 इंदर की चाबवी आएक स्क्रू inspire और हमें स्टरूर्डर Resp supportive और हमें से लिए इसे सिम सैड़ का खोलना हमें बाइट साइड का और यह शेत निक्ड़ ऑक हमें कोड़ कर और अ मalajar यह पैनल अट हमें घॉर चाओ रमरा यह पैनल ऑप का यहां पर एक 10 mm का स्कुरू दिया गया है जिसको हमें ड्राइवर की त्रूप ओपन करना है तो जैसा कि यह स्कुरू ओपन हो चुक है और सेम आपको सेगेंड साइड का पैनल कोलने के बाद उपर से स्कुरू चेन करना है ओपन करना है इसको और अब सीट की खोलने की बारी आती है और जैसा कि सीट के बैक साइड की दरफ यहां पर हमारा चार्जर दिया गया है जिसकी कंडिशन बिल्कुली खराब हो चुकी है अब चली अब इसको भी यहां पर अगेंड वही टैन एमेंट का स्कुरू दिए गया है जिसको आपको ड्राइवर के मदद से खोलने और यह स्कूरूर थोड़ा सा टाइट है यहां पर तो इसको ड्राइबर की मुझे से हम खोलने वाले हैं तो जैसा कि यह चार्जर हमारा निकल चुगा है बाहर और एक सॉकेट दी गई है निच्ची जिसको आपको बाहर की तरफ खीचना है और यह निकल गई हमारी सॉकेट बाहर चार्जर डिसकनेक्ट हो चुक है और कुछ नया चार्जर हमारा ऐसा दिखते है जिसको हमने सेम तरीके से द्वारा लगाने है वही वली सॉकेट अब हमने इसको थोड़ असा पुश करके अंदर की तरफ लगाना है यह सही से लग आपको सेम तरीके से यहां पर कनेक्ट करनी है ताकि इस चार्जर का करेंट कहीं विडिस कनेक्ट ना हो सेम तरीके से इस बॉल्ट को ऐहां पर टाइट करना ह्यां है और अब ढूंकिसा इस बॉल्ट के सांगी अब हमें सेम तरीके से वही सीट को दोबारा बंद करना है साइडों के दोनों 10 mm के स्क्रूज लगाने हैं और पैनल बंद करने हैं लेकिन मैं मेटर आपको लगा के दिखा दिखता हूं जो कि चार्जर से पहले 9.8 वोल्ट दिखा रहा था और बाइक स्टार्ट है तो 12.75 वो रिमूव हो चुका है और ज्यादा इंट्रस्टिंग वीडियो देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें लाइक करें शेयर करें कमेंट करें थैंक यू करें